Hello friends, welcome back in our YouTube channel Exam Informer Nitesh. आज की इस video में हम लोग बात करेंगे SSC MTS 2023 की वैकेंसी के बारे में। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, इस बार एसएससी ने बहुत बुरा करा है और इस बार एसएससी ने खुद का ही रिकॉर्ड तोड़ लिया है, क्योंकि पहली बार लाइफ में पहली बार एसएससी ने इतना कम पोस्ट पर वैकेंसी दिया है। क्योंकि पिछले आंकड़े के मुताबिक ऐसा लग रहा था कि इस बार अगर एसएससी वैकेंसी कम भी करती है, क्योंकि 2022 वाले वैकेंसी जो आई थी एसएससी की, उसमें टोटल पोस्ट 12,500 पोस्ट थे, बट उसके मुताबिक जो अंदाज़ा लगाया जा रहा था एनालिसिस करने के बाद कि अगर इस बार 2 से तीन हज़ार पोस्ट भी अगर घटाता है एसएससी तो 10 या 9 हज़ार के बीच में वैकेंसी आने वाला था, बट इस बार बहुत कम वैकेंसी दिया है एसएससी ने। इससे पहले भी मैंने आ, ये notification तीन घंटा पहले ही आया था, उस video में मैंने आप सभी लोगों को इन्फॉर्म किया था, बट इस video में हम लोग बात करेंगे, डिटेल में एनालिसिस करेंगे। और बहुत सारे बच्चों का कमेंट था कि सर एज रिलैक्सेशन कितना मिलेगा 18 से 15 साल वाले को और 18 से 27 साल वाले को। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं, video के लास्ट तक बने रहिएगा। अब हम लोग पहुंच गए एसएससी की ऑफिशियल notification पर, और video स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं, अगर आप लोग ऐसे ही डेली एसएससी और अदर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड notification से जुड़े रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग सब्सक्राइब करते नहीं हैं तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो आप लोग का फॉर्म का एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होगा, तो तीस छः दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा और इक्कीस सात दो हज़ार तेईस तक ये फॉर्म अप्लाई होगा। और मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जब अभी आप लोग फॉर्म अप्लाई करते हैं तो एक एक डिटेल अच्छे से डालें, और एक भी मिस्टेक करने पर क्या होता है, फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, फिर आप लोग का जो है कि एक साल बर्बाद हो जाता है, फिर आप लोग को नई वैकेंसी का वेट करना पड़ता है। इस बार भी बहुत सारे बच्चों का फॉर्म रिजेक्ट हो गया था, ठीक है। और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे आप लोग को कैसे क्या करना है। और मैं आप लोग को बता दूं, जो आप लोग का एग्ज़ाम है अभी टेंटेटिवली शेड्यूल्ड है कि आप लोग का सितंबर में एग्ज़ाम होगा, एक से उनतीस तारीख के बीच में किसी भी दिन आप लोग का डेट आ सकता है, ठीक है। और अब हम लोग बात कर लेते हैं वैकेंसी की। तो वैकेंसी में आप सभी लोगों को बता दूं, MTS की ग्यारह एक हज़ार एक सौ अंठानवे पोस्ट पर वैकेंसी है और हवलदार की तीन सौ साठ पोस्ट पर वैकेंसी है, टोटल पंद्रह सौ साठ पोस्ट पर वैकेंसी है, ठीक है। इस बार बहुत कम दिया है एसएससी ने वैकेंसी, इसी के लिए बहुत सारे बच्चे भी नाराज़ हैं। वाजिब बात है, क्योंकि इस बार वैकेंसी बहुत कम आई है, फॉर्म उतने ही फिलअप होंगे, तो इस बार कंपटीशन बहुत टफ होने वाला है। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। और मैंने एक video बना के बताया भी था आप लोगों को कि इस बार किस चीज़ पर फोकस करना है और कितना क्या वेटेज रहेगा इस बार और कैसे क्या प्रिपरेशन करना है। अब बात कर लेते हैं हम लोग नेशनलिटी और सिटीजनशिप की। तो आप लोग जो है कि इंडिया के सिटीजनशिप हुए हैं तो चलेगा आप लोग, या फिर नेपाल या भूटान से आप लोग बिलोंग करते हैं तो आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। और अदर स्टेट्स के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, मैंने Description बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से जाके इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसमें एज लिमिट की। इसमें भी अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग एज लिमिट होता है। अगर आप लोग अठारह से पच्चीस साल की अगर आप लोग बात कीजिएगा तो इसमें जो है कि दो आठ उन्नीस सौ अंठानवे से पहले नहीं होना चाहिए और एक आठ दो हज़ार पाँच के बाद का स्टूडेंट्स नहीं होना चाहिए, ठीक है।
और 18 से 27 साल वाले में दो आठ उन्नीस सौ छियानवे से पहले का नहीं होना चाहिए और एक आठ दो हज़ार पाँच का बाद का नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग रिलैक्सेशन की। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, एससी और एसटी वाले को पाँच साल का मिलेगा, ओबीसी वाले को तीन साल का, पीडब्ल्यूडी वाले को दस साल का और पीडब्ल्यूडी ओबीसी वाले को तेरह साल का। यूआर वाले को कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलता। एक बच्चे का कमेंट आया था, सर आपने यूआर वालों का रिजर्वेशन नहीं बताया, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं भाइयों, यूआर वालों का नहीं आता है, ठीक है। और आगे हम लोग देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है इसके अंदर। अब वैसे मैंने उस वीडियो में आप लोग को डिटेल में एनालिसिस करवा दिया था, बट अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है कि आप लोग टेंथ पास आउट होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, ठीक है। एक आठ दो हज़ार तेईस से पहले किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से अगर आप लोग टेंथ पास आउट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप जो है कि इस फॉर्म को तीस तारीख से एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हैं, या फिर किसी भी साइबर कैफे पे जाके अपना आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया तो पहले रजिस्ट्रेशन करवाइएगा। आप लोग फ़ोन के फ़ोन से भी कर सकते हैं, ठीक है। और इसका एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ रहता है, ठीक है। ज़्यादा इसका एप्लीकेशन फ़ी नहीं रहता है, इसके लिए सभी बच्चे इसको भर देते हैं। और आगे हम लोग देख लेते हैं, अब इसमें आएगा स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन का। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो इसका स्कीम होता है एग्ज़ाम का, तो इसका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है जिसमें तेरह रीजनल लैंग्वेज रहते हैं। आप कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं एग्ज़ाम में, ठीक है। और एग्ज़ाम जो होता है आप सभी लोगों का दो फेज़ में होता है, एक ही दिन में दोनों फेज़ का आप लोग एग्ज़ाम देना पड़ता है, ठीक है। पहला फेज़ जो रहता है, जैसे ही आप लोग लॉगिन कीजिएगा और बैठिएगा एग्ज़ाम देने, तो आप लोग का फर्स्ट सीज़न का जब क्वेश्चन आएगा जिसमें बीस क्वेश्चन मैथ्स के, बीस क्वेश्चन रीजनिंग के रहते हैं, टोटल 120 नंबर के, और जिसमें टाइम मिलता है 45 मिनट, और उसमें निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं रहता है। और जब तक आपका 45 मिनट्स कंप्लीट नहीं होता आप लोग का सीजन टू स्टार्ट नहीं होगा। और जैसे ही आप लोग का टाइम फिनिश होता है सीजन टू स्टार्ट हो जाएगा। सीजन टू में जो है कि जनरल अवेयरनेस पच्चीस की जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन रहेंगे 75 नंबर के, और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन रहेंगे 75 नंबर के। टोटल 150 नंबर का ये सीजन टू होता है और इसी पर मेरिट बनता है। इसमें भी आप लोग को 45 मिनट ही मिलता है, ठीक है। इसके बाद सीजन टू क्लोज हो जाएगा और सीजन टू में नेगेटिव मार्किंग होता है जिसमें एक नंबर कटता है अगर आप लोग गलत कोई भी क्वेश्चन करते हैं तो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग syllabus की। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, मैथमेटिक्स का जो syllabus है इसमें आ जाएगा आप लोग का L C M, H C F, decimal, fraction, relation between number, fundamental arithmetic operation, BODMAS, percentage, ratio, work and time, time speed and distance, average, profit and loss, ये सभी से क्वेश्चन रहते हैं। ज़्यादा आप लोग को इंग्लिश और रीजनिंग पर फोकस, इंग्लिश और जी के जी एस पर फोकस करना है और मैथ्स और रीजनिंग पर ज़्यादा फोकस नहीं करना। अगर आप लोगों ने बेसिकली syllabus भी पढ़ा है, पूरा कंप्लीट किया, तो आप लोग अभी से मॉक टेस्ट लगाइए। मैथ्स और रीजनिंग का आप लोग दोनों चालीस क्वेश्चन में से बीस से बाईस क्वेश्चन आप लोग को सही करना रहेगा, क्योंकि क्वालिफाइंग रहता है ये।
रीजनिंग की अगर आप लोग बात कीजिएगा तो इसमें जो है कि ज़्यादातर अल्फ़ा न्यूमरिक सीरीज से क्वेश्चन आते हैं, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आता है, एनालॉजी से क्वेश्चन आता है, डायरेक्शन से आता है और जो है कि ब्लड रिलेशन से इससे क्वेश्चन खूब आते हैं। अब बात कर लेते हैं जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश के syllabus की। इस पर आप लोग को बहुत फोकस करना है, ठीक है। जनरल अवेयरनेस की अगर आप लोग syllabus की बात कीजिएगा तो इसमें आ जाएगा जो है कि history, geography, art and culture, civics, economics, general science and environmental studies up to tenth standard. मैंने एक video बनाया जिसमें मैंने उसमें बताया है कि एसएससी में जीके जीएस की खास करके mts में कैसे प्रिपरेशन करें। प्लेलिस्ट में video होगा, आप लोग उसको जाकर देखें। और ऐसे ही video के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोग सब्सक्राइब करते नहीं हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश लैंग्वेज में जो है कि ज़्यादातर कंप्रीहेंशन से क्वेश्चन रहता है, वर्ब से क्वेश्चन रहता है, साइनो एंटो से चार क्वेश्चन रहता है। यहाँ पर syllabus पूरा दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की, यानी कि पीईटी टेस्ट की, जिसमें मेल को जो है कि 1600 मीटर चलना रहता है पंद्रह मिनट में, फीमेल को एक किलोमीटर चलना रहता है बीस मिनट में। अब बात कर लेते हैं पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की, जो सिर्फ हवलदार के लिए होता है। इसमें मेल की हाइट जो है कि 157 सेंटीमीटर होना चाहिए और चेस्ट 81 सेंटीमीटर होना चाहिए। फीमेल की हाइट 152 सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल का वेट जो है कि 48 केजी होना चाहिए, ठीक है। अब पूरा इसमें बता दिया है मैंने आप सभी लोगों को, सिलेक्शन प्रोसेस से लेके एग्जाम डेट, फॉर्म अप्लाई कब से होगा। अब नीचे एक और इन्फॉर्मेटिव चीज़ है जो आप लोग को बता देता हूँ मैं। देखिए, अगर आप लोग फ़ोन से रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप लोग अपने मोबाइल से भी और एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके कर सकते हैं। सबसे ऊपर आप लोग को आधार नंबर डालना है, ठीक है, फिर वेरीफाई आधार डालना है, फिर उसके बाद आप लोग को आधार डालने के बाद कोई भी आईडी नहीं डालना पड़ेगा, आप लोग को बेसिकली नाम डालना है, ठीक है ऐसे, और फिर वेरीफाई नेम करना है, फिर फादर नेम डालना है आप सभी लोगों को, और उसके बाद जो है कि आप लोग को मदर नेम डालना है, फिर उसके बाद मदर नेम को वेरीफाई करना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालना है आप सभी लोगों को, फिर आप किस बोर्ड से टेंथ पास किए हैं वो डालना है, रोल नंबर डालना है, और उसके बाद जो है कि रोल नंबर को फिर से वेरीफाई करना रहता है, फिर किस ईयर में आप लोग पास हुए हैं वो डालना है, जेंडर क्या है आप लोग का वो डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और सिंपल ईमेल आईडी डालना है। ईमेल डाली और फिर स्टेट डालने के बाद यहाँ से आप लोग को सेव करना है। सेव करने के बाद एक ओके का ऑप्शन आएगा, उसको आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आप लोग का दूसरा इंटरफेस ऊपर आएगा, फिर आप किस कैटेगरी से हैं, जनरल से हैं, एस टी एस सी से हैं, उसको क्लिक करना है, ठीक है। सिटीजनशिप कहाँ कहाँ है आप लोग का वो डालना है, और फिर उसके बाद कोई डिसेबिलिटी है आप लोग को वो क्लिक कर देना, अगर है तो ठीक है, नहीं तो नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर permanent address, state, district, pin code क्या है वहाँ का, और फिर permanent address is the personal address, इस पर यस क्लिक कर देना। उसके बाद ये पूरा अपने आप सेम हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ से आप लोग को नेक्स्ट करना है। उसके बाद एक ऐसा ऑप्शन आएगा जिस पे आप लोग को I agree करना है, और उसके बाद जो है कि फाइनल सबमिट कर देना है।
यहाँ से हो जाएगा आप लोग का रजिस्ट्रेशन। उसके बाद आप लोग को रजिस्टर आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद आप फिर से लॉगिन कीजिएगा, तो जब आप लॉगिन कीजिएगा तो आप लोग को आपका ये पूरा डिटेल भरा हुआ मिलेगा, ठीक है। सिर्फ आप लोग को सेंटर चूज़ करना होगा तीन, और फिर किस मीडियम में आप लोग को एग्जाम देना चाहते हैं, किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं वो सिलेक्ट करना है। और उसके बाद ये पूरा भरा हुआ आएगा। फिर उसके बाद ये कोड है, इसमें बहुत सारे बच्चे फंसते हैं और इसी कारण उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। आप लोग यहाँ पर ध्यान से कीजिएगा, यानी कि जी जिस पोस्ट में जो सा पोस्ट चाहिए आप लोग को वो कोड पहले डालें, ठीक है। और ये कोड डालने के बाद यहाँ पूरा फिल करना है, किस ईयर में पास किए हैं, कितना रोल नंबर है, कितना परसेंटेज आया है। उसके बाद जो है कि आप लोग को यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर डालना है। फोटो में बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है आप सभी लोगों की फ़ोटो में। आप सभी लोगों को बता दो, फोटो पूरा क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल ऐसा, उसका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, कान दोनों दिखने चाहिए और फेस एंगल एकदम स्ट्रेट होना चाहिए। अगर आप लोग ऐसा फोटो डालते हैं तो आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आप लोग इस बार फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए फ़ोटो और सिग्नेचर अच्छे से डालें। तो मैंने आप सभी लोगों को पूरा डिटेल में एनालिसिस करवा दिया, बता दिया सब कुछ एक एक चीज़। अगर आप लोग को इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।